हेलो फ्रेंट्स नहीं सुमान आप देख रहे हैं सुमान टेगनों दोस्तो आज हमारे पास है रियल मी 5S आप यहाँ पे देख साखते हो आज इस विडियो में रियल मी 5S का टॉप 50 प्लास हिडन फीचर्स या टिप्स एं ट्रिक आप लोगों के साथ सेयर करूंगा दोस्तो अगर आपके पास एफोन है या आप एफोन वाई करने के लिए सोच रहे हो तो एफ विडियो आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है विडियो को लाश्क तक जरूर देखना और चैनल में न्यूँ हो तो सस्क्राइब करके बिलाइक इनको भी बजा देना लाइक करना मत लिए तो गैस चलिए विडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले दोस्तों आप किसी भी एप पर टैप करके रखिए और दोस्तों बहुत सारे ओप्सिन खुलके आ जाएगा मैं यहाँ पर यूट्यूब के ओपर टैप करके रखा हूँ और यहाँ पर आगी आ है सार्च सस दोस्तों आप यूट्यूब के अंदर ना जाके यहाँ से डारेक्टली आप ट्रेंडिंग में जा सकते हो जो की बहुत अच्छा फीचास है ऐसी भी दोस्तों यहाँ से किसी भी आपको सौटकार्ट चाहिए तो टैप करके होल्ड करके रखिए और निची की तरफ लेकर आ जाएगा जो पहला अपसे ने ओएगा इस उडिच दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे सौटकार्ट देखने को मिल जाएगा आपको जो सौटकार्ट पसंद है और टैप कीजिए और दोस्तों ओपर की तरफ आजाएगा जो की यहाँ पर आप देख सकते हो ऐसे भी दोस्तों आप यहाँ पे चेंज करके भी रख सकते हो ऐसे भी दोस्तों वाल पेपर यहाँ पे दिखाए देगा रियल मी बाइट डिफल्ट यहाँ पे बहुत सारे वाल पेपर दिया है आप यहाँ से किसी भी वाल पेपर सेट भी करके रख सकते हो उसके बाद दोस्तों इफेक्ट दिखाई देगा तरह तरह की effect है आपके हिसाब से एक effect यहाँ पे select कर लेना मैं यहाँ पे default रहने देता हूँ उसके बाद दोस्तों चलिए setting में setting में आने के बाद दोस्तों जो पहला option है home screen mode यहाँ पे आप tap करोगे तो दो option खुलके आएगा standard mode and drawer mode मैं यहाँ पे drawer mode राका हूँ दोलों का अलग-अलग interface है तो आप set कर लेना आपके हिसाब से उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देखोगे so app prediction यह किया है दोस्तों आप ओपर से swipe करोगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको दिखाई देगा app prediction यानि कि जो app आप recently use किये हो ओपको यहाँ पे दिखाई देगा तो दोस्तों अगर यहाँ पे जाने के बाद अगर इसको मैं आप कर देता हूँ और दोस्तों मैं आपको दिखाऊँ तो दोस्तों कोई भी app prediction नहीं दिखाई दे रहा है तो आपके इसाब से आप यहाँ पे चेंज करके भी रख सकते हो add app to home skin दोस्तों आप play store या 340 कहां से भी आप किसी भी app download या install करते हो तो ओपको home skin में दिखाई देगा आपके इसाब से आप यहाँ पे चेंज करके भी रख सकते हो off या on उसके बाद दोस्तों home skin layout आपके इसाब से आप यहाँ पे setup कर लेना मैं यहाँ पे रखा हूँ 5 is to 6 उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप आओगे set theme दिखाई देगा तो आपके इसाब से आप यहाँ पे theme भी select करके रख सकते हो मेरा अब भी internet connection नहीं है इसलिए दोस्तों नहीं दिखाई दे रहा है तो आप यहाँ पे जब आओगे तो internet on रहना चाहिए और यहाँ पे तरह तरह की theme दिखाई देगा आपके इसाब से आप यहाँ पे change कर लेना उसके बाद दोस्तों चलिए setting में भर भर के features देगने को मिलता है सबसे पहले wifi में चलिए और wifi में जाने के बाद wifi assistance में चलिए यहाँ पे आने के बाद दोस्तों पहला जो features है intelligently select the best wifi यह basically off रहता है अगर इसको enable करोगे तो आपके आसपास जो सारे wifi रहेगा जिसका speed ज़्यादा रहेगा वो उसके साथ connect करने के लिए बोलेगा या connect करतेगा अगर password पहले से सेब रहेगा तो उसके बाद दोस्तों auto switch to caller network मालो आपके wifi में ज़्यादा speed नहीं है और आपके phone के internet में ज़्यादा speed है तो यह automatically wifi से network में switch करतेगा बहुत अच्छा फिचास है उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देखोगे notification and status पार किसी भी notification आपको irritated करता है तो notification में जाहिए जो app आपको irritated करता है मालो Amazon का notification मुझे नहीं चाहिए तो यहाँ पे आके off कर देना और दोस्तों जो Amazon का notification है उन नहीं आएगा बहुत अच्छा फिचास है आपके सबसे आप change करके भी रख साकते हो उसके बाद दोस्तों back में चलिए और दोस्तों यहाँ पे आपको दिखाई देगा battery percentage जब आप phone खरीते हो तो battery का percentage यहाँ पे नहीं दिखाई देता है तो इसको enable कर देना और दोस्तों battery का percentage अंदर की तरफ दिखाई देगा जो कि यहाँ पे आप देख साकते हो so real time network speed जब आप internet चला रहे हो तो यहाँ पे आपको internet speed दिखाई देता है तो इसको enable कर देना ओ speed भी आपको यहाँ पे दिखाई देगा notification prompt एक या है दोस्तों जो भी notification आपको यहाँ पे देखेना है यानि कि notification का icon दिखाना है या कितना notification आया है वो number दिखाना है तो अगर आपको number दिखाना है तो number में क्लिक कर देना अगर आपको icon दिखाना है तो icon में क्लिक करना मैं ज़ते तर icon रखता हूँ उसके बाद दोस्तो display notification drawer on lock screen यानि कि lock screen में अगर आप किसी भी notification दिखाना चाहते हो तो इसको enable जरूर कर देना So data using at the top of the notification bar यानि कि आप दिन में या मांत में कितने data use किये हो वो आपको यहाँ पर notification bar में दिखाई देगा इसको enable कर देना मैं अभी हिकपी data use नहीं किया हूँ इसलिए दोस्तो नहीं दिखाई दे रहा है वरना यहाँ पर दिखाई देता आप कितने data use किये हो जो की बहुत अच्छा फीचास है उसके बाद दोस्तो turn on skin for notification दोस्तो जब भी आपके phone में notification आए तो जो light है और जल जाएगा इसको अगर enable करोगे तो so banner notification in full skin यानि कि यहाँ पर pop up खुल के आजाता है तो आप full skin में banner notification दिखाना चाहते हो तो इसको enable करके भी रक्स दाखते हो उसके बाद दोस्तो display and brightness में आईए यहाँ पर आने के बाद दोस्तो तरह तरह की आपको option दिखाई देगा पहला जो option है वहीग इस night schedule यह दोस्तो night mood की तरह ही होता है इसको enable करोगे तो रातों में जदातर use होता है अगर इसको enable करोगे और रातों में use करोगे तो आपके आँखों को दर्त नहीं पहुचेगा आपके सबसे इसका color भी आप adjust करके रख साकते हो ऐसे भी दोस्तो आप schedule भी करके रख साकते हो मैं जदातर रातों में use करता हूँ तो मुझे लगता है आपको भी रातों में use करना चाहिए तो आपके इसाब से आप यहाँ पे schedule भी कर देना बहुत अच्छा बहुत cool फिचास है मैं इसको जदातर use करता हूँ उसके बाद दोस्तों यहाँ पे front size का दिखाई देगा मैं यहाँ पे medium करके रखा हूँ क्योंकि दोस्तों मैं अभी tips and trick बता रहूँ आप default करके रखना best होता है display size यहाँ पे आप आओगे तो display size भी आपके इसाब से आप यहाँ पे बदल करके रखस दाखते हो उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप आओगे तो दोस्तों जो full skin यानि कि जो सारे app full skin में नहीं दिखाई देता है यहाँ पे basically on तो रहता है लेकिन बहुत सारे app होता है कि full skin में नहीं दिखाई देता है तो यहाँ पे आके enable कर देना ओफ फूल स्कीन में दिखाई देगा उसके बाद दोस्तों यहाँ पे auto skin off यानि कि दोस्तों जो auto skin off होता है ओ 30 सेकेंट रखा है आपके इसाब से आप select करके रख साकते हो मैं अभी यहाँ पे 30 मिनिट रहने देता हूँ क्योंकि दोस्तो मैं अभी tips and trick बता रहा हूँ उसके बाद दोस्तो smart service में आओगे यहाँ पे smart driving तो दोस्तो यहाँ पे driving mode दिया गिया है basically यह bike mode जैसा ही है आप यहाँ पे आके इसको enable करके भी रख साकते हो यहाँ पे reading mode दिया गिया है आपके इसाब से आप इसको enable करके रख साकते हो दोस्तो 8 night schedule जैसा ही है सबसे पहले मैं यहाँ पे mute करता हूँ तो night mode की तरह ही है बहुत अच्छा फिजास है इसको अभी मैं फिलाल ओप करके रखता हूँ यहाँ पे दोस्तो बैग में जाओगे और convenience इट्स में आओगे तो दोस्तो यहाँ पे बहुत सारे option दिखाए देगा जैसे कि दोस्तो press and hold the power button for 0.5 second to wipe up google assistant यानि कि दोस्तो power button को आप 0.5 second तक tap करके रखोगे तो google assistance on हो जाएगा इसको enable करने के बाद आपकी सबसे आप यहाँ पे enable करके रख साकते हो उसके बाद दोस्तो navigation की में जाओगे तो दोस्तो यहाँ पे बहुत सारे तरह तरह की features दिया गिया है जैसे कि दोस्तो यहाँ पे basically back यहाँ पे रहता है माल लो आपको जो back button है वो आपको यहाँ पे चाहिए तो यहाँ पे कर देना यहाँ पे कर देना यहाँ पे कर देना यहाँ पे कर देना बहुत cool cool features दिया गिया है ऐसे भी दोस्तो यहाँ पे justice दिया गिया है आपकी सबसे आप यहाँ बदल करके भी रख साकते हो मैं अभी दोस्तों यहां पे की रहने देता हूँ उसके बाद दोस्तों चलिए बैक में और बैक में जाने के बाद दोस्तों एक या है एक बल जैसा खुलके आ जाता है मैं आपको दिखाता हूँ यहां पे एक बल जैसा खुलके आ गिया है दोस्तो यहाँ पे आप tap करोगे यहाँ पे मैं अगर tap करूँ तो दोस्तो back में आ जाओगे तो दोस्तो बहुत अच्छा फिज़ास है आपके इसाब से आप इसको enable करके भी रख सकते हो ऐसे भी दोस्तो आपके इसाब से आप customize भी करके रख सकते हो जैसे कि दोस्तो टैप करोगे तो back में आओगे, double tap करोगे तो multi testing में आओगे and tap and hold करके रखोगे तो home skin में आ जाएगा and heightable automatically in full skin, यानि कि आप full skin में इसको height करना चाहते हो तो इसको level कर देना और ये height हो जाएगा, बहुत अच्छा फीजास है, इसको अभी मैं on रहने देता उसके बाद दोस्तो smart slide bar में आना, basically ये on रहता है, यहाँ से swipe करोगे तो दोस्तो एक smart slide bar खुलके आ जाएगा, basically ये shortcut है, दोस्तो अगर आपको recent app में कुछ जाना है, youtube में जाना है तो tap कीजिए and दोस्तो facebook में जाना है तो tap कीजिए and दोस्तो messages में आना है तो tap करके आते जाए बहुत अच्चा-चप features दिया गिया है आपके हिसाब से आप यहाँ पे आजा सकते हो जो कि बहुत अच्छा features है, आप यहाँ पे आके add करके भी रख सकते हो आपके हिसाब से जो सरे shortcut आपको चाहिए, ऐसे भी दोस्तो यहाँ पे भी बहुत सरे shortcut देखने को मिल चाएगा, जैसे कि दोस्तो skin shot वगरा बहुत कूछ आपकी सबसे आप यहाँ भी select करके रख सकते हो। तो दोस्तो bag में चलिए and discharge and motion में आईए और दोस्तो यहाँ पे skin of justice में यहाँ पे आऊगे तो दोस्तो इसको enable करोगे बहुत सारे option को लोके आजाएगा double tap to turn on skin यानि कि दोस्तो इसको enable करोगे और double tap करोगे तो जो skin है वो on हो जाएगा दोस्तो बहुत अच्छा फिचास है दोस्तो यहाँ पे आप देख साकते हो on हो गया है उसके बाद दोस्तो draw o enable camera दोस्तो, डौ करता हूँ, ओ, तो दोस्तो, यहां पर camera enable हो जाएगा, तो दोस्तो, यहां पर आप देख साकते हो, camera enable हो गिया है, बहुत अच्छा विजैसे आपके हेसाब से, आप इहां पर enable करके भी रख साकते हो, वी करोगे तो flash जल जाएगा उसके बाद दोस्तो smart call में जाहिए यहाँ पर आने के बाद दोस्तो auto answer when phone is near air दोस्तो आपके phone में किसी भी call वगरा आ रहा है और आप इसको enable करके आप काणों की तरब लेकर आ जाओगे तो automatically ओ receive हो जाएगा flip mute in incoming call यानि कि आपके phone में किसी भी call वगरा आ रहा है और आपको mute करना है तो इस तरह है इस तरह पलट देजिए और वो mute हो जाएगा बहुत आच्छा फिचास है आपके सबसे आप यहाँ पर enable करके रख साकते हो raise to turn on skin यानि कि यह enable है मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर phone पड़ा है अगर इसको मैं उठाता हूँ और जो skin का light है वो जल जाएगा three finger skin shot यानि कि मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर three finger से skin shot ले साकते हो यहाँ पर आके दोस्तों आप long skin shot भी ले साकते हो जो की बहुत आच्छा फीचास है मैं इसको दददद़ यूज करता हूँ और long skin shot हो जाता है बहुत आच्छा फीचास है आपकी हिसाब से आप यहाँ पर enable करके भी रख साकते हो उसके बाद दोस्तों security में चलिए यहाँ पर आने के बाद find my device यहाँ पर आपको एक website दिखाई देगा यहाँ पर आने के बाद इस website में जाने के बाद आपके फोन में जो Gmail है उस Gmail के जरीए यहाँ पर sign in कर देना basically आपके फोन जब गुम हो जाता है या खो जाता है तो इस website में जाके आपके फोन में जो Gmail ID है उसको login कर देना और इसके जरीए आप आपके phone को ढूंड सकते हो जो कि बहुत अच्छा फिचास है मैं इसको जड़तर use करता हूँ उसके बाद दोस्तो निचे की तरफ आओगे app lock आपको दिखाई देगा दोस्तो यहां पे आने के बाद आपको sit password करने के लिए बोलेगा मेरा sim एक ही password है तो दोस्तो यहां पे आके use कर देना फिर से password देने के लिए बोल रहा है और दोस्तो यहां पे एक what लेगने के लिए बोल रहा है जो कि यहां पे आप देख साकते है what is the name of one year teacher तो आपको एक name दिखाई देगा तो यहाँ पे enable कर देना और दोस्तो यहाँ पे आप app लोग कर साकते हो यानि कि जो साले app है private करना चाते हो तो यहाँ पे आके add करके भी रख साकते हो ऐसे भी दोस्तो private ship यहाँ पे आप आओगे सेम दोस्तो आपको सेम password वगरा देना पड़ेगा और यहाँ पे आने के बाद क्या होगा आप gallery की photo, video वगरा छुपा साकते हो जो की बहुत आच्छा फिजास है उसके बाद दोस्तो additional setting में चाहिए यहाँ पे आने के बाद दोस्तो OTG connection बहुत सारे वाई लोग कहता है के OTG connection नहीं होता है तो by default यहाँ पे आके इनेवल करना पड़ता है डिस्प्ले, RAM, Memory, Information एक या है दोस्तो यहाँ पे आप जाओगे किसी भी status नहीं दिखाई दे रहा है अगर यहाँ पे इनेवल कर दोगे तो दोस्तो यहाँ पे आपको 100 कर रहा है जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं 1.56GB एविलेवल है 4GB से बहुत अच्छा फीचास है आप इसको इनेवल करके भी रख सकते हो दोस्तो एसेम्बिलेटी में आई है एसेम्बिलेटी में उधरां खास कुछ फीचास नहीं है फिर भी दोस्तो यहाँ पे एक option दिखाए देगा power button to int call यानि कि आप किसी भी call में हो और आप power button टैप करते हो तो ओ call कट हो जाएगा बहुत अच्छा फीचास है यहाँ पे आके backup and reset करके भी रख सकते हो उसके बाद दोस्तो एप क्लोनर में आओगे तो किसी भी एप को आप dual app में convert करके रख सकते हो मानलो whatsapp को मैं dual app में convert करना चाहता हूँ और दोस्तो जो whatsapp है वो dual app होके आ जाएगा दोस्तो यहाँ पे आप देख सकते हो दो-दो whatsapp खुल के आ जाएगा एक whatsapp क्लोन है और एक whatsapp है तो आपके हिसाब से यह सब कुछ आप setup करके भी रख सकते हो ऐसे भी दोस्तो यहाँ पे आप आओगे game space दिखा देगा बिसकिलिए यहाँ पे आने के बाद आपको एक game को add करना पड़ता है जैसे कि दोस्तो मैं यहाँ पे दो game को add किया हूँ और यहाँ पे और भी add करके रख सकते हो बिसकिलिए जब आप खेलोगे तो बहुत सारे features देगने को मिल जाएगा यहाँ पे किसी भी call वेगर आये तो उसको mute करके रख सकते हो या आप call आना नहीं चाते हो आपके phone में तो OV off करके रख सकते हो बहुत अच्छा चाप features दिया गिया है आपके हिसाब से इस सब कुछ आप select करके रख सकते हो game में intern होने के बाद यहाँ पे आपको दिखाए देगा split screen दोस्तो एक क्या है मैं आपको बता देता हूँ दोस्तो यहाँ पे आप click करोगे तो दोस्तो यहाँ पे three dots में click करोगे मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ split screen खुलके आ जाएगा और दोस्तो यहाँ पे messages या Amazon दो एप आप एक साथ use कर पाऊगे और दोस्तो यहाँ से आप swipe कर दिजिए और जो split screen है वो off हो जाएगा बहुत अच्चा-चा features दिया गिया है लेप सैट से swipe करोगे तो दोस्तो smart assistance खुलके आ जाएगा इसको आपको manually on करना पड़ता है और इसको सब कुछ allow कर दोगे तो दोस्तो बहुत सारे option तरह तरह की option खुलके आ जाएगा जैसे कि दोस्तो यहाँ पर आप देख साकते हो खुलके आगी आए दोस्तो यहाँ पर आके आप photo translate करके रख साकते हो यानि कि यहाँ पर आके किसी भी जो photo है उसको आप हिंदी या बेंगोली में convert करके रख साकते हो जो की बहुत अच्छा फिचास है ऐसे भी दोस्तो मेरा अवी internet connection नहीं है इसलिए नहीं दिखाई दे रहा है हिंदी to English, English to Hindi बहुत कुछ करके रख साकते हो ऐसे भी दोस्तो यहाँ पर कितने कदम चले हो ओ आपको यहाँ पर दिखाई देगा बहुत अच्छा अच्छा फिचास है केलेंडर वगरा आपका location में कितना temperature है ओ भी दिखाई देगा बहुत cool cool फिचास दिया गिया है आपके हिसाब से आप एस सब को change करके भी रख साकते हो और दोस्तो एथा Realme 5S का tips and trick या hidden features उमीद करता हूँ एफ वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो अच्छा लागा तो like करना और share भी करतेना आपके दोस्तों के साथ और subscribe करके बिल आइकन को भी बचा देना क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियो हर रोज लात रहता हूँ सबसे पहले आप लोगों के लिए तो किसी इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अंगलेकर इस वीडियो में तब तक हमरे साथ बोलते हैं वारत माता की जय